एक दिन पहले छोटन शुक्ला की हत्या हो गई थी। मुजफ्फरपुर शहर उबाल पर था, लोग गुस्से में थे। ये भी लोग बता रहे थे कि उनके सिक्योरिटी गार्ड ने रिवॉल्वर निकाल लिया और लोग उत्तेजित हो गए। असली सवाल ये है कि वो उस रास्ते से लौटे कैसे? रिकॉर्ड देखने की न बात है भाई कि उस समय जो मीटिंग बुलाई गई वो मुजफ्फरपुर से माने हाजीपुर उसको किस आधार पर किया गया? Anand Mohan को भी मारने की साजिश थी। Anand Mohan जो बता रहे थे उससे लग रहा था कि उनका इनकाउंटर हो सकता था। जौहर साहब के नेतृत्व में नीतीश, राम, हम लोग तीनों आदमी गए वहाँ और हम लोग माने काफ़ी समय रहे जेल में। एक एक लोगों से हम लोगों ने बातचीत किया। नीतीश कुमार का जो स्वभाव है उस स्वभाव के अनुसार उन्होंने पंद्रह बरस ये जानते हुए कि Anand Mohan जो है निर्दोष हैं, उन्होंने उसमें दखल नहीं दिया। हमारा Anand Mohan से हमेशा अच्छा रिश्ता नहीं रहा है। एक दफ़ा तो उन्होंने हमारे मुंह पर कारिख लगवा दिया था यही कोइलवर पुल के पास। और हत्या कैसे हुई, हमको लगता है कि इस पर किसी ने ध्यान नहीं दिया।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। पूर्व सांसद Anand Mohan की रिहाई का रास्ता साफ हो गया, बिहार सरकार की ओर से रिहाई दे दी गई और अधिसूचना भी जारी कर दी गई। यही नहीं, Anand Mohan को रिहाई देने के लिए बिहार सरकार ने जेल मैनुअल के नियमों में संशोधन भी किया। अब इसको लेकर विवाद खड़ा हो रहा है, कई नेता कई तरह के बयान दे रहे हैं, खास करके बीजेपी अब इसका खुल करके विरोध कर रही है। हमारे साथ आरजेडी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष Shivanand Tiwari मौजूद हैं, काफ़ी अनुभवी नेता हैं और Anand Mohan से रिश्ते बेहतर भी रहे हैं, एक समय में ठीक नहीं भी रहे हैं। जिस तरह से Anand Mohan की रिहाई हुई है, अब सवाल खड़े हो रहे हैं, परिस्थितियाँ अलग अलग उत्पन्न हो रही है। आईएएस एसोसिएशन ने भी लेटर लिख दिया है।
देखिए, स्वाभाविक है, Anand Mohan की सज़ा पंद्रह साल वो जेल में रहे हैं और जिस समय की वो घटना है, हमको याद है कि घटना के तीसरे या चौथे दिन जॉर्ज फर्नांडिस, नीतीश कुमार और हम लोग गए थे वहाँ।
हम्म, हम्म, हम्म,
पूरे घटना के बारे में जानकारी हम लोगों ने इकट्ठा किया था, मुजफ्फरपुर से भी और जेल में लोगों से भी मिलके। उसमें जो गिरफ्तार लोग थे जेल में, अधिकांश लोग माने एक ढंग से कहिए कि यूथ वर्कर थे। अरुण थे जो सतहत्तर में विधायक बने थे वैशाली से, बसावन सिंह कद्दावर ने समाजवादी नेता, उनके लड़के थे, अंग्रेजी के प्रोफेसर थे, वो जेल में बंद थे। हरिंदर बंद थे, अखलाक बंद थे, अखलाक सतहत्तर में विधायक बन गए थे, डिप्टी मिनिस्टर थे इरिगेशन डिपार्टमेंट में, जहाँ तक हमको याद आ रहा है। कोई उसमें अपराधी नहीं था। हत्या दुर्भाग्यपूर्ण हुई और हत्या कैसे हुई हमको लगता है कि इस पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। एक दिन पहले छोटन शुक्ला की हत्या हो गई थी, मुजफ्फरपुर शहर उबाल पर था, लोग गुस्से में थे और वो लोग लाश लेकर के जुलूस निकाल रहे थे। उसी दिन मुजफ्फरपुर में चुनाव को लेकर के पूरे कमिश्नरी भर के कलेक्टरों की मीटिंग होने वाली थी। जो मुजफ्फरपुर का वातावरण खराब हो गया तो वो उस मीटिंग का वेन्यू जो है, स्थान जो है मुजफ्फरपुर से बदल करके हाजीपुर कर दिया गया और कृष्णैया साहब उसी मीटिंग में भाग लेने के लिए गोपालगंज से हाजीपुर आए थे। अब हाजीपुर से वो गोपालगंज के लिए लौट रहे थे, उस रास्ते से कैसे लौटे, किसने उनको कहा उस रास्ते से लौटने के लिए? क्योंकि सड़क पर जाम है, लाश पड़ी हुई है, लोग उग्र हैं, भयानक ढंग से उग्र हैं। उसी की वजह से मुजफ्फरपुर में जो मीटिंग होने वाली थी उसको आपने हाजीपुर किया, तो हाजीपुर में जिन लोगों ने मीटिंग में भाग लिया वो मुजफ्फरपुर होके उसी रास्ते से कैसे जा रहे थे? एक ज़बरदस्त सवाल है। और ये कहा जा रहा है कि उस समय जो सीनियर अफसर लोग थे उन लोगों ने उनको कहा कि इधर से जाइए, एक काम करते हुए जाइए।
मतलब प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों ने ही लापरवाही की।
और दूसरा क्या कहा जाएगा, यही तो अभी भी रिकॉर्ड देखने की न बात है भाई कि उस समय जो मीटिंग बुलाई गई वो मुजफ्फरपुर से माने हाजीपुर उसको किस आधार पर किया गया? तो जिस आधार पर किया गया कि नहीं साहब यहाँ माने कानून व्यवस्था का के सामने चुनौती है, यहाँ मीटिंग करना उचित नहीं होगा, और उसकी वजह से मुजफ्फरपुर के कलेक्टर भी हाजीपुर के मीटिंग में शामिल नहीं हुए। और फिर आप गोपालगंज के कलेक्टर को उसी रास्ते से भिजवा रहे हैं, वहाँ भीड़ में घिर गए।
लेकिन लोग तो कई लोग कहते हैं कि Anand Mohan वहाँ थे, उनके ही उकसाने पर भीड़ ने उनकी हत्या कर दी।
देखिए, उनके उकसाने पर यह आप लोग क्या कह रहे हैं इसका कोई मतलब नहीं ना है। भीड़ है, अब भीड़ जो है सब लोगों ने भाषण किया, वहाँ जितने लोग थे सब लोगों ने भाषण किया, और उस समय का माहौल ही इसी तरह का था, और उसी भीड़ में घिर गए। घिर गए, किसने हत्या किया ये किसी को जानकारी नहीं है। उनके साथ जो है क्या नाम है, पीली बत्ती थी, उनका सिक्योरिटी गार्ड है, ये भी लोग बता रहे थे कि उनके सिक्योरिटी गार्ड ने रिवॉल्वर निकाल लिया और लोग उत्तेजित हो गए। असली सवाल ये है कि वो उस रास्ते से लौटे कैसे, किस आधार पर लौटे, किसने उनको निर्देश दिया लौटने के लिए, जिसकी वजह से ये हादसा हुआ। तो हम ये बता रहे थे कि तीन दिन पहले, चार दिन, तीन दिन चार दिन बाद हम लोग गए, जौहर साहब के नेतृत्व में नीतीश, हम हम लोग तीनों आदमी गए वहाँ, और हम लोग माने काफ़ी समय रहे जेल में, एक एक लोगों से हम लोगों ने बातचीत किया। अखलाक जो है सबसे ज़्यादा बुरी तरह हाजीपुर में पुलिस ने पीटा था उनको, वो भी थे। Anand Mohan को भी मारने की साजिश थी। Anand Mohan जो बता रहे थे उससे लग रहा था कि उनका इनकाउंटर हो सकता था, लेकिन चूंकि वो गिरफ्तार हुए और पुलिस में एंट्री हो गई थी इसलिए वो नहीं हो पाया। तो पूरी घटना की जो जानकारी मिली उसके आधार पर नीतीश कुमार उस समय साथ थे हमारे सामने जो है प्रेस वालों ने जेल से निकलने के बाद जब पूछा जौहर साहब से, तो जौहर साहब ने कहा कि Anand Mohan इस मामले में निर्दोष हैं, सीधे कहा। ये जानते हुए भी पंद्रह साल जेल में रहे Anand Mohan, पंद्रह साल जेल में रहे। नीतीश कुमार ये जान रहे हैं कि इन्होंने ये अपराध नहीं किया है, उसके बाद भी सजा हो गई है। न्याय हम लोगों की न्याय व्यवस्था ऐसी है जिसको जो है न्यायालय सजा दे दे, क्योंकि फांसी की सजा तो अकेले Anand Mohan को नहीं मिली थी, तीन या चार लोगों को फांसी की सजा मिली थी, कई लोगों को आजीवन कारावास की सजा मिली थी, तो बाकी लोग कैसे छूट गए और Anand Mohan को ही कैसे सजा हो गई? कौन सा एविडेंस ऐसा मिल गया? और हम ये बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि Anand Mohan से हमारी कोई कमजोरी है, हमारा Anand Mohan से हमेशा अच्छा रिश्ता नहीं रहा है। एक दफ़ा तो उन्होंने हमारे मुंह पर कारिख लगवा दिया था यही कोइलवर पुल के पास। हम अपने दोस्त मिथिलेश कुमार सिंह के साथ जा रहे थे और कोइलवर से पटना से आरा की तरफ जैसे पहुँचे, सौ डेढ़ सौ लोगों की भीड़ गाड़ी को घेर लिया। ये तो गनीमत थी कि भोजपुर पुलिस को जानकारी मिल गई थी कि इस तरह की घटना होने वाली थी, इसलिए यानी पुलिस वहाँ मौजूद थी, पुलिस वहाँ मौजूद थी। गाड़ी से हम उतर गए, लोगों से हम भिड़ गए। उसी में किसी ने वो जो साइक्लो स्टाइल मशीन का जो कार्बन पाउडर होता है वो मेरे मुंह पर छिड़क दिया, पूरा मुंह मेरा काला हो गया। Anand Mohan ने करवाया, इसलिए कि Anand Mohan को हमने उसके पहले दस दिन पंद्रह दिन पहले हम उसको डांटे थे। भीम चंद्रवंशी आजकल चला गया, क्या नाम है, भारतीय जनता पार्टी में है, हम ही लोगों के पार्टी में था, बिहार में यूथ का अध्यक्ष था, और Anand Mohan ने उसको कुछ दबाने की कोशिश की और हमने Anand Mohan को हड़काया कि तो गलत बात है भाई, कमज़ोर तबके का आदमी है, उसको उसके साथ आप इस तरह से व्यवहार नहीं कर सकते हैं। ये बात Anand Mohan को लग गई और उसी के एवज में उसने ये किया। तो ऐसा नहीं है, हमने उनका चुनाव हो रहा था निन्यानवे में और रामचंद्र पूर्वे उसके पहले चुनाव लड़े थे, बहुत कम वोट से आ रहे थे, लेकिन हमको ये लगा कि नहीं साहब, माने पूर्वे जी जो है Anand Mohan को नहीं हरा पाएंगे, Anand Mohan शिवहर से सांसद थे, तो हमने अनवारुल हक को टिकट दिलवाया। उस समय मैंने क्या नाम है, शकुनी चौधरी ने हमारी मदद की, शकुनी चौधरी भी हमारे साथ थे, और अनवारुल को टिकट मिला रा, राजद से और हार गए Anand Mohan. तो Anand Mohan को वहाँ हरवाने में भी हम हमारी भूमिका रही है। बाद में समता पार्टी बनी, समता पार्टी में हम लोग साथ वाथ आए, उनके पत्नी के लिए इलेक्शन में हमने कैंपेन भी किया। उस समय एकदम एडवांस प्रेगनेंसी थी उनकी। फिर बाद में नीतीश कुमार के यहाँ से हम लोग साथ ही निकले, शकुनी चौधरी, बिरसन पटेल, हम और Anand Mohan ने हमको फ़ोन किया कि लवली भी निकलना चाहती है, उसको भी आप साथ ले लीजिए ताकि वो जो दल बदल वाला कानून लागू नहीं है, नहीं हो, लेकिन आपके साथ वो आरजेडी में नहीं जाएगी, वो माने अल, अल, अलग जाएगी। हम कहे ठीक है, वो हम लोग के साथ ही बाहर निकली।
नहीं, लेकिन ये बात तो एक आरोप लग रहा है ना कि नीतीश कुमार ने अपनी दोस्ती भाई नियम बदल दिए, कानून बदल दिए और Anand Mohan को रिहा करा।
भाई दोस्ती निभाने की इसमें क्या बात है, दोस्ती तो निभा सकते थे, माने जिस समय सरकार बनी उसी समय निभा सकते थे। उस समय यहाँ हाथ में नहीं था क्या सरकार के? आप यहीं बगल में देख लीजिए, जोगी जी मुख्यमंत्री बने, जोगी जी पर कितने तरह का मैंने मुकदमा था, 307 तक का हत्या के प्रयास तक का मुकदमा था, धमकाने का मुकाबला था, कितनी गंदी गंदी बातें उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ कही थी, उसका मामला था। और अपने से खुद जो है सरकार ने मामला वापस ले लिया। ये सरकार भी कर सकती थी, लेकिन मामला इस तरह का था। नीतीश कुमार का जो स्वभाव है, उस स्वभाव के अनुसार उन्होंने 15 बरस ये जानते हुए कि Anand Mohan जो है निर्दोष हैं, उन्होंने उसमें दखल नहीं दिया। लेकिन अब एक सीमा होती है, उसमें जो है सरकार को ये राबड़ी देवी के ही राज में शायद ये कानून प्रिजनर्स एक्ट में ये जोड़ा गया था कि जो लोक सेवक होगा उसकी हत्या होगी तो उसमें ये जो रिमिशन मिलता है लाइफ इम्प्रिजनमेंट में नहीं मिलेगा। उसको इन्होंने चेंज किया, चेंज किया, Anand Mohan जो है बाहर आए।
अंतिम अंतिम सवाल, सुशील मोदी जिस तरह से कह रहे हैं, अब विरोध कर रहे हैं, हालांकि वो घर जाके मिलते भी रहे हैं।
सुशील मोदी दूसरे ढंग से विरोध कर रहे हैं, वो सीधे इसका विरोध नहीं कर रहे हैं। कैसे विरोध कर सकते हैं? उनको मालूम है सुशील मोदी को क्या बिहार में जो राजनीति करने वाले रा, राजनीति करने वाले छोड़ा गया नहीं, वो कानून के अंतर्गत जो है वो सब लोग आ गए, जो आ गए।
नहीं, उनके चक्कर में 26 और लोगों को छोड़ा गया ना।
मान लीजिए एक, एक आदमी के लिए ये जो कानून में संशोधन हुआ उसका लाभ अकेले जो है Anand Mohan के लिए नहीं न था, उस कैटेगरी में आने, उस श्रेणी में आने वाले जितने लोग थे छूटे। अब इसके लिए जो है कोई कुछ कहे अलग बात है, लेकिन सुशील मोदी तो घर में जाके मिले थे दोनों का, माने ये है, सब लोग जानते हैं इस बात को राजनीति करने वाले कि Anand Mohan का उस हत्या में कोई संलिप्तता नहीं है। और जो आईएएस एसोसिएशन है उन लोगों से हम कहेंगे कि भाई ज़रा पता लगाइए जो कैसे मीटिंग जो मुजफ्फरपुर में जिस कारण से मैंने बंद करके हाजीपुर में कराई गई, उसी रास्ते से कृष्णैया जी को आने के लिए किसने आदेश दिया।
देखिए, कई सारे सवाल अभी भी हैं, कई अनसुलझे पहलू अभी भी हैं, कई गुत्थियां अभी भी हैं जो सुलझी हुई नहीं हैं। और Shivanand Tiwari ने बताया है, उन पुराने दिनों को एकदम एग्जैक्ट बताया है कि आखिर क्या हुआ था उस दिन, कैसे डीएम जी कृष्णैया की हत्या हुई थी। लेकिन Anand Mohan बेकसूर है, ये बात नीतीश कुमार भी जानते थे, फिर भी पंद्रह सालों तक वो कुछ नहीं बोले। अब जब नियम में बदलाव किए गए हैं तो Anand Mohan रिहा हो गए। खैर, जो बोल रहे हैं वो बोल रहे हैं, लेकिन सोचना जरूर चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।